तो दोस्तों आज अखबार में खवर थी कि एक चीनी नागरिक ने नौ दिन के अंदर बारा सो से अधिक गुजरातियों के साथ चौदा सो करोड रुपए की ठगी कर लिए और वो भी कैसे कर लिए फुटबॉल के एक बेटिंग आप के नाम पर इस ठगी को अंजाम दिया गया है अब मामला गंबीर था गंबीर होता भी क्यों न क्योंकि विपक्ष के नेता और मीडिया सेल के प्रभारी पवन खेडा जो कॉंग्रेस के हैं उन्होंने एक प्रेस कांफरेंस भी की बकाइदा और उसमें बताया कि इस बहुत बड़ी ठगी का जो केंदर है वो गुजरात है और गुजरात से ही हमारे पीएम मोदी जी और अमिशाह जी आते हैं बावजुत इसके भी यहां पर बहुत बड़ी ठगी हो गई है तो इसके उपर सरकार को एक वाइड पेपर लाना चाहिए और सारे सचाई से जो है वो परदाफाश करना चाहिए साती उन्होंने आरोब लगाया कि उत्तर प्रदेश की जो पुलिस है वो भी इस तरह के आप को प्रमोट करते हुए पाई गई थी यानि कि भारती जंता पार्टी के उपर सीधा सीधा आरोब लगाया गया कि दो पहा कि यह मामला 1400 करोड का नहीं है सिर्फ 3003 करोड का है तो क्या है पूरी खबर इसके बारे में तफ्तीश से जानते हैं सबसे पहले समझते हैं कि जो खबर अगबार में चपी थी वो क्या थी उसके बाद हम जानेंगे कि गुजरात पुलिस के दौरा क्या कहा गया और उस बाड़ेना चाहता हूँ कि तमाम बड़े-बड़े के नाम पर और या फिर इस के नए नाम पर भी जैसे ककी इसका नाम आया दाaks na और या फिर डानी और फिर जी वी फुट बाल या फिर लकी बॉल तरह के जो न जो कि किसी ब्रैंड से जुड़े बॉनस दिया जाता है और इस तरह से जोड़ेंगे तो भी आपको बोनस मिलेका और साथ ही क्या है उसके लिसा रहे होते हैं चाहे कोई भी गेम हो, वो गेम चल रहे होते हैं और अगर आप उनपे बेटिंग करेंगे तो आपको एक बहुत जादा बड़ा मुनाफ़ा मिलने वाला है, तो इस तरह के बड़े मुनाफ़े के लालच में लोग पैसे लगाते चले जाते हैं, शुरुवात में सबको मुनाफ़ा होता भी ह क्योंकि चोटे-चोटे amounts का investment जवाब करते हैं तो आपको उसका एक बड़ा मुनाफ़ा दिखाया जाता है और दिया भी जाता है मैंने अपने पिछले तमाम वीडियो में बताया है कि इस तरह की तमाम betting apps मार्केट में चल रही हैं जो पूरी तरह से illegal हैं इनका कोई आधार नहीं है कोई base नहीं है ना तो खेल ही real time में चल रहा है और ना ही यह यहाँ पर register है आम तोर पर इस तरह की जो apps होती हैं वो 2-3 महिने, 4 महिने, 6 महिने तक चलती हैं और उसके बाद एक trust gain करने के बाद जब आप बड़े-बड़े amounts इसमें invest करने लग जाते हो तो इस तरह की apps अपना बुरिया बिस्तर समेट कर भाग जाती हैं और आपको हो जाता है लाखों क करोडों का नुकसान तो आप खबर पर लोटते हैं खबर यह थी कि एक चीनी नागरिक वू युवान बे ने 2022 में भारत में 9 दिन की यात्रा की और उस यात्रा के दौरान वो गुजरात गया गुजरात में बानस काठा और पार्टन इलाके में उसने बहुत सारे लोगों से मेल मुलाकाते की उसके बाद एक आप लॉंच की और उस आप के जरिये उसने लोगों को अपना शिकार बनाया बताया जा रहा है कि गुजरात के 1200 से अधिक लोग उस आप से जुड़े हुए थे और लगभग 1400 करोड से अधिक का जो है इन्वेस्मेंट उसमें था जब वो भागी यानि कि जो टोटल नुक्सान था वो 1400 करोड से जादा था हलाकि अकबारों में ये भी है कि ये एप सिर्फ गुजरात में ही नहीं थी उत्तर प्रदेश में भी इस तरह की एप में लोगों का इन्वेस्मेंट था अब यहां पर दावे तमाम किये जा रहे हैं बताय लिम्टेट था उसका वो एक डैरेक्टर भी था यानि कि अन्य लोगों के साथ अनिस्थानी लोगों के साथ उसने ये स्कैम रचा ये एप बनाई और उसके बाद हजारों लोगों के साथ करोड़ों रुपए की ठगी की अगबार के मुताबिक जो पूरी ठगी है वो सिर् पर आप ED, CBI और इस तरह की सारी संस्ताओं को छोड़ देते हो तो क्यों ना इस तरह के जो स्कैम्स हैं उनको रोकने के लिए भी इस तरह की ED की कारवाई की जाए, CBI की कारवाई की जाए, CID की कारवाई की जाए, या फिर सरकार की Serious Fraud Investigation Office यानि कि SFIO द्वारा इस तरह के मामले की जाच करनी चाहिए और बड़े लेवल पर इसको उजागर करना चाहिए, सरकार को इसका सच भी सामने लाना चाहिए कि ये जो पूरा स्कैम है, ये किस तरह से सामने आया, अब तक क्या कारवाई हुई, तो अकबार के हिसाब से अब तक गुजरात पुलिस ने इस स तरह के पत्यरपड की बात यहां पर नहीं हो पा रही है, शाम होते होते ख़वरों का खंडन हुआ, खंडन किस ने किया, गुजरात पुलिस ने अपना वर्जन बताया, और बताया कि भीया ये जो ख़वर बताई गई है, इसमें कुछ जोल जाल है, यानि कि ग्यारा सो से अधिक लोगों के साथ ठगी तो हुई है, लेकिन जो ठगी का वाल्यूम है, वो महज साड़े तीन करोड रुपए का ही है, पुलिस ने ये भी बताया कि इस से सम्मनित छे सो बीस अकाउंट्स को, बैंक अकाउंट्स को बैंक कर दिया गया है, और उनमें 16.6 करोड यानि कि 16.6 करोड रुपए जो है, वो फ्रीज कर दिये हैं, अब पहला सवाल तो मेरा ये है, कि अगर ठगी सिर्फ 3.5 करोड रुपए की हुई है, और 16.6 करोड रुपए उन 620 बैंक अकाउंट में फ्रीज कर दिये गये हैं, जो कि फ्रॉट सर से सम्मनित हैं, तो क्या मैं ये मान आया कि जो चीनी नागरिक है, उसका नाम वू यूवानवे नहीं है, वू चॉम्वू है, तो वू चॉम्वू जो है, वो इंडिया में 2017 से 2019 के बीच में रहा है, उसके बाद वो कभी भारत लोट कर नहीं आया, तो मास्तर माइंड जो है, वो वू यूवानवे, जो कि अकबार में छपा था, वो नहीं है, वू चॉम्वू है, जिसका नाम पुलिस ने अपनी प्रेस्विक ग्रिप्ती में दिया है, कि भाईया, ये व्यक्ति था, जिसके खिलाफ लुकाउट नोटिस भी जारी कर दिया है, यानि कि वो चीनी नागरिक दो साल तक भारत में था कब 2017 से 2019 तक, तो दो अलग लग वर्जन है, अब सच्चाई कुछ भी हो सकती है, पहली बात तो ये कि जो 1400 करोड का अकड़ा है, वो कहां से आया, मुझे नहीं पता, अगबारों के माद्यम से में आपके सामने पोट कर रहा हूँ, और बाद में पुलिस ने जो कहा कि ये ज मद्द प्रदेश, करनाटका, मद्द प्रदेश, उडिसा और उत्तर प्रदेश और तमाम राजियों में भी इस तरह के जो मामले हैं, वो सामने आए हैं, अब यहां मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो एप है, ये दिसंबर 2021 में आई थी, और ये गई कब है, जून 2022 में यानि कि जो पहला मामला आया था, वो जून में रेजिसर किया गया था, कमपनी के भागने के बाद, जैसा कि आमूमन होता है, क्योंकि जब तक ये कमपनियां चल रही होती हैं, या कह सकते हो कि जब तक ये फ्रॉड एप्स चल रही होती हैं, तब तक इसके मामले सामने नह रुपे मिलता है 500 रुपे डालेंगे तो 1000 रुपे मिलता है ये क्यों करते हैं ये लोग ये इसलिए करते हैं ताकि आपको इस जाल में फसाया जा सके और जब आप मोटा पैसा फसाने लग जाया और यह आपको फोर्ज भी करते हैं क्योंकि एक समय के बाद अगर आप इसमें करना बंद कर दें तो ये आपका अकाउंट बंद भी कर देते हैं ऐसे तमाम मामले सामने आए हैं जिसमें इस तरह की की गई है इससर मेरा अकाउंट पहले ही ब्लॉक कर दिया गया क्यों कि मैं डाउन लाइन इन्वस्मेंट नहीं ला रहा था यानिकि मैं आगे लोग को न तरह के स्कैम में जोड़े और बाद में जो लोग जोड़ जाते हैं या फिर जिनोंने बाद में जादा investment कर दी होती है वो इसमें पूरी तरह से अपना पैसा गवा देते हैं अब यहां पर सरकार ने बोला कि साड़े ग्यारा सो से अधिक लोगों का यह मामला है लेकिन मैं य पहुंशते हो जब भी कोई विक्टिम पैसा गवाने के बाद थाने पर पहुंशता है तो उसको यह कहा जाता है कि आप में पैसे लगाते हो और यहां मू ठाकर चले आते हो कि हमारे साथ फ्रॉड हो गया जब तक तो आप पैसे जीत रहे थे तब तक तो आप सामने नहीं आज जब आप हार गए हो तो आप हमारे पास आई हो लॉस बताने के लिए तो इस तरह के मामलों में ऐसे कई केसे में कई क्या संभवता नाइंटी नैन परसेंट केसे में मैंने इस तरह की बाते सुनी है जहां पर एक पुलिस ऑफिसर एक बंदे को यह कहता है कि भाईया इ अनुमान है जो मेरी गड़ित है जो आम तोर पर पिछले सारे हमने अपस में देखा जहां बीते दिनों ही फिलिप्स से लेकर जॉनसन से लेकर डापट से लेकर कनेडिय सोलर से लेकर तमाम बड़ी-बड़ी कंपनी के नाम पर टाटा मोटर सेवन इलेवन इन बड़ी- कि football betting की एक company चली गई तो और company नहीं आई उसके बाद एक और company आई जिसका नाम था जीवी football उसके जानने के बाद एक और app आ गई जिसका नाम था lucky ball और इन सभी apps में करोडों रुपए की ठगी चाइनीज लोगों के माध्यम से वहीं पर बैठे बैठे यहां के लोगों के सपोर्ट से हजारों करोडों रुपए प्रतित दिन इंडिया से बाहर जा रहे हैं और उसकी रोक थाम का कोई उपाए नजर नहीं आ रहा है अब ये मामला दो साल पहले रेजिस्टर हुआ था रिकवरी के नाम पर कुछ भी नहीं है यह जो 16.6 करोड रुपए नों ने बताया है कि फ्रीज हुए हैं कितने अकाउंट्स में 620 अकाउंट्स में समझ रहे हैं मतलब कि वो कोई कंपनी नहीं थी उसका अपना कोई अकाउंट नहीं था यही मैं समझाता हूँ आपको सारी investment apps में यहाँ पर जो पेमिन्ट कराई जाती है वो अलग-अकाउंट्स में कराई जाती है, और वो अकाउंट्स किसके होते हैं, वो आप लोगों के ही अकाउंट्स होते हैं, यानि कि वो जो 16.6 करोड रुपए फ्रीज हुए है न, वो कोई स्कैमर के नहीं फ्रीज हुए, क्योंकि स्कैमर अपना लेके निकल चुका है हाले लोगों की होगी जिन्हों ने इन अप मेंवेस्किया होता है और उनका अकाउंट्स कर दिया जाकता है, और एक क्या वो चाइना से यहां अरेस्ट होने के लिए आएगा आपने इसमें कर भी लिया जादा दर मामलों में तो कहीं कोई का वर्जन मानना है तो आप भो भी मान सकते हैं दोनों ही आपके सामने मौजूद में आ रहे हैं चल रहे हैं कोई की नाम बताया इनके नाम पर पैसा लगा रहे हैं और लोग आँख बन करके धढले से इसमें अपना पैसा लगा रहे हैं और सोचते हैं कुछ नहीं होगा यार कोई दिक्कत नहीं है अब जब मैं यह कहता हूँ कि जितनी भी यह सारी एप्स हैं वो सारी फ्रॉड हैं तो लोग नीचे आके पूछते हैं इसका बतादो जी इसका बतादो जी AWS फ्रॉड है क्या जी ENT फ्रॉड है क्या जी ABC फ्रॉड है क्या जी अब मैं अगर आपसे यह बात कह रहा हूँ कि भाई रेल की पट्री पे चलोगे तो ट्रेन आएगी तो कुछल जाओगे अब आप क्या सवाल पूछते हो मेरा कहने का मतलब यह है कि कोई भी ट्रेन आएगी तो आप कुछल जाओगे आपका सवाल क्या होता है अच्छा राजधानी आएगी तो क्या मैं कुछल जाओगा गोमती आएगी तो क्या मैं कुछल जाओगा पूर्वा express आएगी तो क्या में कुचल जाओंगा भया कोई भी train आएगी आप कुचल जाओगे ये याद रखना तो आपको फिर से निवेजन करता हूँ कि इस तरह की किसी भी apps के चक्कर में मत पड़ो ये कोई investment schemes नहीं है ये fraud करने का धंदा है तमाम लोग इसमें पैसे account लगाते हैं अपने नाम पर जो बनाया हुआ bank account होता है उसको भी scammers को दे देते हैं इस्तमाल करने के लिए क्योंकि उनको पता ही नहीं होता कि बाद में जो कारिवाई होगी वह आप पर होगी scammers पर नहीं होगी तो आप सभी से निवेदन है कि सेफ रहिए सुरक्षित रह क्योंकि जो scammers हैं वो ऐसे बहुत सारे प्रयास मेरे अगेस करते रहते हैं तमाम notices यह देख लो यह recent notice आया है जिसमें बताया गया है कि मुझे arrest कर लिया गया है 8 महीने के मुझे jail हो चुकी है हलाकि ऐसा कुछ नहीं है आज मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके सामने हूँ और उमीद है कि regular आपके सामने इस तरह की वीडियो लाता रहूंगा आज के लिए सिर्फ इतना ही फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में किसी नए scam की चर्चा करने के लिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो महनत से बनाते हैं भाई लाइक कर दीजेगा और दोस्तों और रिष्सिदारों को अवेर करना चाहते हैं इस तरह के scams के against तो इस वीडियो को जादा से जादा संख्या में शेयर जरूर किया कीजिए वीडियो में अंतक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया